Hello students, this is Neeraj Gupta. Good habits की इस वीडियो में we will discuss about disadvantages of watching television. अब बोलोगे सर क्या सब्जेक्ट उठा लिया, टेलीविज़न तो हमें बहुत अच्छा लगता है, उसमें हमारे फेवरेट कार्टून्स आते हैं, सीरियल्स आते हैं, या कुछ बच्चे शायद उसमें डब्ल्यू डब्ल्यू एफ बॉक्सिंग देखते होंगे, कुछ कुछ शायद अगर थोड़ी एज हो गई होगी, अब पंद्रह चौदह पंद्रह सोलह साल के बच्चे अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो अब शायद उनको फिल्में समझ में आने लगी होंगी, उनके गाने अच्छे लगने लगे होंगे। शुरू शुरू में अपनी फेवरेट हीरोइन हो जाती है, फेवरेट हीरो हो जाते हैं, अरे भैया इसका सॉन्ग आएगा तो मैं ज़रूर देखूंगा। लाइक that हम इस तरह के लाइक्स डिसलाइक्स डेवलप कर लेते हैं। चलिए खैर, आप जानते ही हैं कि जब मैंने ये वीडियो में टॉपिक उठाया है तो मैं तो क्रिटिसाइज़ करने वाला हूँ टेलीविज़न को, ये तो आप समझ ही गए होंगे। कुछ गूगल से रिसर्च करके मेडिकल ग्राउंड्स पर पॉइंट्स निकाले गए हैं कि भाई अगर हम देखते हैं टेलीविज़न तो क्या-क्या दिक्कतें हो सकती हैं, है ना। कुछ उनको बताऊंगा और लास्ट में जाके ये डिस्कस करूंगा कि अगर हम टेलीविज़न ना देखें तो और क्या कर सकते हैं और वो कितना हमारे लिए यूज़फुल हो सकता है। लाइक सबसे पहले आपने देखा होगा कि छोटे-छोटे बच्चों के आंखों में चश्मे चढ़े हुए होते हैं। आमतौर पर पेरेंट्स जस्टिफाई करते हैं, नहीं जी ये तो बचपन से ही है, पैदाइशी इसकी आंखें कमज़ोर हैं। देखो हम भी देखो बड़े हुए हैं, हमारी उम्र में हमारी स्कूल में मेरे ख्याल से मुझे याद ही नहीं कोई ऐसा बच्चा था जिसको चश्मा लगा हुआ हो इस तरह से, और आज मैं इतने बच्चों को देखता हूँ चश्मा लगा हुआ है। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न यही है, बहुत ज़्यादा वो मोबाइल्स पे गेम्स खेलते हैं, मोबाइल्स पे वीडियोस देखते हैं, टेलीविज़न बहुत ज़्यादा देखते हैं, आंखें कमज़ोर हो जाती हैं। अब कोई ये बोल सकता है कि मेरा फ्रेंड भी देखता है, इतना ही देखता है, इससे ज़्यादा देखता है, उसकी आंखें तो ठीक है। देखो भगवान ने ना मशीन नहीं है, इंसान है हम लोग। हर बंदा अलग है, किसी की ईटिंग कैपेसिटी कुछ है, किसी की कम है, किसी की ज़्यादा है। कोई एक दिन में दो घंटे पढ़ सकता है, कोई छः घंटे पढ़ सकता है, कोई दो रोटी खा सकता है, कोई चार खा सकता है, कोई दस किलोमीटर की स्पीड से भाग सकता है, कोई बीस की स्पीड से भाग लेता है। नहीं, हर एक की कैपेसिटी अलग है ना। बच्चे अगर सारे बच्चे सेम ही हैं तो फिर टीचर के पढ़ाने के बाद सभी बच्चों के मार्क्स सेम आने चाहिए, ऐसा तो नहीं होता। कोई इंटेलिजेंट होता है, चीज़ को जल्दी पकड़ लेता है। टीचर सेम है, बच्चे चालीस हैं, एक बच्चे के उसी सब्जेक्ट में सौ में से पचानवे आ रहे हैं, अट्ठानवे आ रहे हैं, सौ में से सौ आ रहे हैं, एक पैंतीस भी नहीं ला पा रहा, तो इसका मतलब टीचर तो सेम है, बच्चों पे भी डिपेंड करता है ना। ऐसे ही टेलीविज़न भी सेम है, नेगेटिविटी भी पॉजिटिविटी भी। कुछ बच्चे होते हैं जरा सी धूल में इतना बीमार पड़ जाते हैं, कुछ है कि कितना भी खेलने कुछ होते हैं। ये भगवान का है, यही तो ब्यूटी है भगवान की बनाई हुई इस दुनिया में। कोई पेड़ ऊंचा है, कोई नीचा है।
ऐसे ही हमारे में भी आप देखेंगे, कोई गोरा है, कोई कम गोरा है, कोई ऊंचा है, कोई कम ऊंचा है, कोई स्ट्रांग है, कोई कम स्ट्रांग है, कोई मोटा है, कोई कम मोटा है। तो आंखों का भी यही है, किसी की आंखें मजबूत हैं उसको कोई असर नहीं होता, बट आप उसको देख के अपनी आंखें ना ख़राब कर लो ना कि भैया वो भी तो इतना टीवी देख रहा है चार घंटा, उसका तो कुछ नहीं हो रहा, आपकी आंखें कमज़ोर हो जाएंगी, आपका चश्मा चढ़ जाएगा या है तो और स्ट्रांग हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि दूसरों के चक्कर में ना पड़ो, अपनी आंखें देखो। और देखते हैं बुराइयां टीवी की, कि देखने से और क्या-क्या होगा। अब ये थोड़ा सा टेक्निकल पॉइंट है, मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगा क्योंकि मैं साइंस का बंदा नहीं हूँ। तो नेट के ऊपर जैसे स्टडी किया तो पता चला children have bad metabolism when they watch TV for large hours. ज़्यादा घंटे दे टीवी देखने में कोई बुराई नहीं, मैं फिर भी बोल दूँ, टीवी में न्यूज़ भी आती है, टीवी में कई बार अच्छी स्पोर्ट्स इवेंट्स भी होती हैं, और इवन मूवीज़ में भी कई अच्छी मूवीज़ हैं। अब जैसे अगर हम स्पोर्ट्स पे देखें, चक दे इंडिया है, अभी एक लेटेस्ट मूवी मैंने देखी, आमिर खान की एक मूवी आई है दंगल, उसमें दिखाया कि किस तरह से स्ट्रगल करके जो बच्चियां इतने बड़े मुकाम तक पहुंची, कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड मेडल लिया। तो ऐसी कुछ एनकरेजिंग अच्छी मूवीज़ भी आती हैं। न्यूज़ तो हमें देखनी ही चाहिए टेलीविज़न में, हमें पता रहता है देश विदेश में क्या हो रहा है। बट एक्चुअली क्या होता है कि थोड़ा टेलीविज़न देखना बेहतर है, अच्छा है, ज़्यादा में प्रॉब्लम आ जाती है। और टेलीविज़न एक ऐसी चीज़ है जो हमें अपनी तरफ खींच लेती है। और ये जो दिखा ना ज़्यादा घंटे, जब हम ज़्यादा घंटे देखते हैं तो बार बार भूख लग रही है, लेटे लेटे कुछ खा रहे हैं, तो उससे हमारा जो मेटाबॉलिज्म है, जिसके बारे में मैंने जब स्टडी किया कि भाई क्या है ये मेटाबॉलिज्म, तो उसके बारे में ये निकल के आया that metabolism is the chemical processes that occur within a living organism in order to maintain life. Means कुछ भगवान के बनाया हुआ, ये कह सकते हैं कुछ रिएक्शन, कुछ सिस्टम है जो हमारी बॉडी में होता है, वो बिगड़ता है अगर हम बहुत ज़्यादा देर तक बैठ के टीवी देखते हैं। मोटापा बढ़ सकता है और it may lead to cardiac diseases, कुछ हार्ट अटैक। मतलब कुल मिला के कहने का ये है कि कुछ ना कुछ बीमारियां, कुछ ना कुछ तकलीफें बढ़ने के आसार रहते हैं। डिप्रेशन, ज़्यादा टीवी देखने, और ये भी होता है ना टीवी में उल्टी सीधी चीज़ें हम देखते हैं, किसी का मर्डर देखेंगे, कोई बहुत रो रहा है। अब जो कोई हंसते हुए को देखेंगे तो वो तो कोई बड़ी बात नहीं है, यंग एज में बच्चे वैसे ही बहुत हंसते हैं, बच्चों का तो मतलब ही हंसने का होता है ना, तो हंसते हैं खेलते हैं, उसको देख के तो कुछ होता नहीं है। लेकिन वो टीवी के अंदर कोई रो रहा है, कोई मर गया, कोई ऐसे ही लड़ रहा है आपस में, उस सबको देख के हमें और डिप्रेशन आता है। हम कई बार बड़े गुमसुम रहने लगते हैं, हम टीवी में देखते हो उसके साथ ये बुरा हो गया, उसके माँ बाप ने ऐसा कर दिया या उसके दोस्त ने ऐसा कर दिया। और हम यंग एज में खासकर जो टीन एज के बच्चे होते हैं वो तो बड़े ही इमोशनल होते हैं, जरा सी कोई फिल्मी स्टोरी देखी और बड़े ही रोमांटिक होने लगते हैं, और उनको भी वैसे ही ख्याल आने लगते हैं कि हाँ भाई हमारी भी एक हीरोइन हो, हमारा भी एक हीरो हो। फिर वो और ज़रा सा फिर वो ठीक से ना हो बातचीत तो फट से डिप्रेशन और हो, मतलब दुनिया भर की जो है ये सारी चीज़ें हम कहाँ से सीखते हैं? ये टीवी सिनेमा से ही तो सीखते हैं सब उल्टी सीधी बातें। और हमें ऐसा लगता है कि हम इसी चीज़ के लिए पैदा हुए हैं।
ओहो, छोटे छोटे बच्चे, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, अच्छा है, मैं ये नहीं कह रहा, मैं उसके खिलाफ नहीं बोलना चाहता कुछ भी, friend friendship is always good, but ये जो इस तरह की टीवी में देख के हम जो चीज़ें सोचने लगते हैं, समझने लगते हैं, वो रियलिटी नहीं है लाइफ की। वो सब तो ऐसे ही दिखाया जा रहा है, वो एक एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए है। जब हम उसको रियल लाइफ में अप्लाई करने लगते हैं तो डिप्रेशन होने लगता है। डिप्रेशन क्या है? डिप्रेशन यही है ना कि जो चीज़ हम हासिल करना चाहते हैं वो होनी नहीं, होनी नहीं, मैं ये नहीं कह रहा होनी नहीं, वो होनी नहीं एक्चुअली। और उससे फिर क्या होता है? डिप्रेशन, बच्चे परेशान हो रहे हैं, पढ़ाई पे ध्यान नहीं है, उसको लगता है कि मेरे जीवन का लक्ष्य तो वो फ्रेंड है मेरी, या वो फ्रेंड है मेरा। जीवन का लक्ष्य हमें लगता है कि यही है, पढ़ाई पढ़ लिख के कुछ बनना नहीं है, अपने परिवार को अपने देश को ऊपर ले जाना नहीं, उससे मिलना नहीं होगा, डिप्रेशन, फाइट्स, ये सब चीज़ें। एक्चुअली मैं क्यों इसके खिलाफ बोल रहा हूँ कि ये टीवी है, इसकी जड़ उल्टी सीधी चीज़ें सिखाता है ये आपको। लिमिटेड देखो, पेरेंट्स के साथ बैठ के देखो, तो वो आपको खुद ही गाइड करेंगे कि आप अच्छी फिल्म्स देखें, अच्छे सीरियल्स देखें, जैसे मैंने कहा टेलीविज़न, स्पोर्ट्स इवेंट्स देखें, उससे हमें इनकरेजमेंट भी मिलती है। बेकार की चीज़ें देखेंगे, बेकार में दिमाग में कचरा भरेगा नहीं। डिजीनेस, लेटे लेटे टीवी देखते रहो तो क्या होगा, आपका सर दर्द होगा, आप परेशान होंगे। Decrease the level of understanding. सोचिए, गूगल से निकाले मैंने सारे पॉइंट्स। अब मैं फ्रैंकली कोई साइंटिस्ट तो हूँ नहीं जो मैं सर्टिफाई करूँ कि भाई आप वीडियो बना रहे हो तो प्रूव करो इस चीज़ को, बट ओवरऑल जो लोग टीवी देख के अपना समय ख़राब करते हैं, वो थोड़ा सा उनका दिमाग ना ठस्सा हो जाता है, उनका लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग भी पुअर होगा। वैसे भी आप सोच के देखिए, स्पेशली अगर आप मेरी ये वीडियो देख रहे हैं और आप एक स्कूल लेवल के स्टूडेंट हैं या कॉलेज में जाते हैं सुबह उठ के, अब शाम को लेट इवनिंग तक अगर आप टीवी देख के सोएंगे, अब कई बच्चे बिग बॉस देखते रहते हैं रात को उतनी लेट लेट तक, है ना, या कोई मूवीज़ देख रहे हैं लेट नाइट्स बैठ के, और हैरानी की बात है कुछ पेरेंट्स भी उनको नहीं रोकते और खुद उनके साथ बैठ के देखते हैं। अमेजिंग। एनीवेज, तो कहने का मतलब यह है कि आप ऐसी सिचुएशन में आप क्या एक्सपेक्ट करोगे, फिर तो कुछ ना कुछ गड़बड़ तो होनी ही होनी है ना। आप इतना टाइम आप ख़राब कर रहे हो, खुद का भी कर रहे हो, बच्चे का भी कर रहे हो। देखिए मैं फिर बोल रहा हूँ, once in a while is fine. कोई अच्छी मूवी आई है, एग्जाम्स ओवर हो गए हैं, रिलैक्सिंग मूड है, घर में कुछ मान लेते हैं कोई फेस्टिवल है और कुछ कोई रिश्तेदार कुछ मित्र आए हुए हैं, घर में ठहर रहे हैं, चलो एक दिन आपने बैठ के लेट नाइट मूवी को देख भी ली, everything is not bad if it is in within limits. कोई भी चीज़ अगर हम लिमिट्स में कर रहे हैं तो वो कोई ख़राब भी नहीं होती, इट्स फाइन। बट एवं रोज़ का ही अगर ये बना रखा है फंडा तो फिर क्या होगा, रात को लेट सोओगे, सुबह कैसे आप टाइम से स्कूल या कॉलेज जा पाओगे, प्रॉब्लम होगी ना, हेडेक होगा, ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। ये सब हमने गूगल करके पॉइंट्स निकाले हैं आपके लिए कि अगर ये बहुत ज़्यादा टेलीविज़न आप देखते हो तो ये सारी प्रॉब्लम्स आएंगी। कितनी सारी मैंने आपको लाइन लगा के बता दी, एक भी अच्छी चीज़ नहीं निकली अनलेस कि आप उसको लिमिट में देखो, है ना। अब नाउ हम सोशलाइज नहीं करते, अब ये दूसरी चीज़ पे चले जाओ। अगर हम हर वक्त टीवी देखते रहेंगे तो हम बाहर जाके खेलेंगे नहीं, दूसरे दोस्तों से मिलेंगे नहीं, फ्रेंड्स बनेंगे नहीं, यही तो होगा। सारा टाइम तो टीवी खा जाएगा। टीवी आपका कोई सच्चा दोस्त थोड़ी है।
टीवी तो बस अपना टाइम पास करने के लिए बनाया गया है। ये एक तरह से एजिड लोगों के लिए ज़्यादा है या उन लोगों के लिए जो ऑलरेडी अपनी लाइफ में एस्टैब्लिश्ड हैं और वो लोग भी थोड़ा बहुत ही टीवी देखते हैं, है ना। एक बार एक बड़ी अच्छी पॉइंट मेरे को मिली थी, वो ये कि भाई ये जो इतनी महंगी महंगी गाड़ियाँ होती हैं, जैसे अगर हम देखेंगे जो सस्ती गाड़ियाँ हैं पाँच लाख आठ लाख की रेंज वाली, है ना, या जो सस्ते फ़ोन्स हैं उनकी टेलीविज़न में ऐड ज़्यादा आती है, जबकि जो बहुत महंगे फ़ोन हैं या बहुत महंगे लैपटॉप्स हैं या बहुत महंगी गाड़ियाँ हैं, पाँच पाँच करोड़ की जो गाड़ियाँ हैं, उनकी ऐड टीवी सीरियल्स में प्रोग्राम्स में नहीं आती। तो किसी ने क्वेश्चन किया भाई क्यों? उन्होंने बोला कि जो लोग रियली अमीर हैं, जो लोग रियली रिच हैं, सक्सेसफुल हैं, उनके पास टाइम ही कहाँ टीवी देखने का, इसलिए वो उसमें ऐड ही नहीं देते। समझे आप लॉजिक? कहने का मतलब यह है कि अगर हम टेलीविज़न देख के अपना समय ख़राब कर रहे हैं तो दस बारह रुपए की जो टूथपेस्ट आती है, जो सिंपल सिंपल चीज़ें हमारी लाइफ में हैं, हम उन्हीं की ऐड देख देख के, वही सीरियल बार बार देख देख के अपना समय ख़राब रख रहे हैं, कर रहे हैं, तो हम क्या लाइफ में राइज करेंगे? जो लोग अपनी लाइफ में राइज करते हैं उनके पास टीवी देखने के लिए ढंग से टाइम ही नहीं है। तो अगर आप शुरू से ही अपने आप को एक सोशल पर्सन बनाओगे, एक एक्टिव स्टूडेंट बनाओगे जो पढ़ रहा है, अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाह रहा है, टीवी के अंदर कहाँ समय बर्बाद करने के लिए आपके पास है ना, बर्बाद करने के लिए ऑलरेडी व्हाट्सएप है, अभी तो उसी से नहीं पीछे छूटता, ऊपर से टेलीविज़न अगर आप और जोड़ लो। मैं ये नहीं कह रहा कि टेलीविज़न छोड़ के व्हाट्सएप पे जाओ, कहेंगे आपको भाई नीरज सर का वीडियो हमने सुन लिया, मैडम अपनी मम्मी को जाके बोलो देखो सर कह रहे हैं कि भैया टेलीविज़न नहीं देखना, व्हाट्सएप कर लो। मैं तो ये कह रहा हूँ कि अभी तो व्हाट्सएप भी है पीछा नहीं छुड़ाने के लिए, आपके पास फेसबुक भी है, वो भी इतना टाइम ख़राब कर रहा है, तो उसमें भी लिमिटेड रहो। टेलीविज़न को तो बिल्कुल ही एक तरह से बिल्कुल नेग्लिजिबल पे ले आओ, जस्ट फॉर टेलीविज़न और sorry just for news and just for this watching this sports events and other encouraging events. कोई छब्बीस जनवरी की परेड है, कोई ऐसी अच्छी चीज़ें तो हम देखें, चलो, है ना। अब अगर हम ये वेस्ट ऑफ टाइम ना करें तो हम किस में यूज़ कर सकते हैं? We can use it for studies, we can use it for helping others, for outdoor games. अब दूसरों को हेल्प करने की कोई बात आ जाए, सोशल सर्विस, सपने तो सब लेते हैं लेकिन दूसरे की हेल्प हम कभी भी नहीं करते, है ही नहीं, टाइम ही नहीं ना, क्योंकि हम सारा टाइम व्हाट्सएप, फेसबुक और ये टेलीविज़न में बर्बाद कर देते हैं, गप्पे मारने में बर्बाद कर देते हैं। जबकि एक यंग स्टूडेंट से ये ऑलवेज एक्सपेक्टेड होता है कि वो अपने जूनियर्स को हेल्प करे। हेल्प करने से हमारे अपने कंसेप्ट भी इंप्रूव होते हैं। हर कोई कहता है हमारे खुद हमें तो कुछ आता ही नहीं, वो सोचते हैं कि बहुत बड़ी बहुत बड़ी उपलब्धि है मेरे जीवन की ये बोलना कि मुझे तो कुछ आता ही नहीं। अगर किसी टेंथ के स्टूडेंट को कह दो ना भाई एट्थ के स्टूडेंट की हेल्प कर दे, उसको कुछ बता देगा कि मुझे तो कुछ आता ही नहीं, मैं तो गधा हूँ, हे हे हे। बहुत खुश महसूस करता है इस बात में कि मैं कितना बड़ा गधा हूँ कि मैं अपने से छोटे स्टूडेंट्स की हेल्प ही नहीं कर पा रहा।
मेरे को तो कुछ याद ही नहीं रहता। We feel proud by criticising ourselves और उसमें हमें बड़ा अच्छा लगता है। हमारे नालायक दोस्त भी हमें बूस्ट करते हैं, वाह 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 वाह, तू भी नालायक, मैं भी नालायक, है ना? क्योंकि अगर हम पढ़ाने लगेंगे तो वो हमारे को किताबी कीड़ा बोलेंगे, हम दूसरों को हेल्प करेंगे तो कुछ कुछ बोलेंगे, तू सुभाष चंद्र बोस है ये वो। तो नालायक लोगों की क्रिटिसिज्म को हम अवॉइड करते हैं और उसकी बजाय हम जो हमारे नालायक दोस्त होते हैं, जो खुद भी कुछ नहीं आता जिनको, हम उनकी कंपनी में रहना कई बार पसंद करते हैं और सोचते हैं कि किसी की हेल्प ना करें। तो अगर हम ये टेलीविज़न देखने का टाइम जो बर्बाद करते हैं उसको बचा लें तो हम अपने जूनियर स्टूडेंट्स को ऑलवेज हेल्प कर पाएंगे। ह्यूमन का, एक ह्यूमन लाइफ का ऑब्जेक्ट यही होता है कि हम दूसरों की हेल्प करें, कुछ तो कोशिश करनी चाहिए। मानता हूँ टाइम कम होता है, अपनी भी स्टडीज़ होती हैं, लेकिन थोड़ा बहुत हमेशा हमें अपने जूनियर स्टूडेंट्स की हेल्प करनी चाहिए, अपने छोटे भाई बहनों की हेल्प करनी चाहिए। होते हैं, आप बोलोगे घर में नहीं है सर, मैं ही छोटा हूँ, तो पड़ोस में होगा। देखो जिसने हेल्प करनी है, जिसने नहीं करनी है उसको बहाने तो बहुत चाहिए। बहानों के लिए मैं लाइक मैं तो आपके लिए इनविजिबल हूँ एक तरह से, है ना। मैं तो सिर्फ आपसे एक पॉजिटिव बात करने की कोशिश कर रहा हूँ that I am trying to request you कि आप दूसरों की हेल्प करें, आउटडोर गेम्स खेलें, इससे आप फिजिकली भी फिट रहेंगे, हेल्दी रहेंगे, माइंड आपका डेवलप होगा। जहाँ टीवी देखने से माइंड आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल डाउन होगा, वहीं अच्छे आउटडोर गेम्स खेलने से आपका फिजिकल मेंटल ओवरऑल ग्रोथ होगी, डेवलपमेंट होगी, पढ़ाई में भी आप आगे निकलेंगे। और टीवी देखने से एक और प्रॉब्लम आती है, यस ये पॉइंट भी मैं डिस्कस करना चाहता हूँ। We start living in a dream, in a world of dream. सपनों की दुनिया में रहना शुरू कर देते हैं हम, अपने आप को सुपरमैन समझना शुरू कर देते हैं। मैंने ऐसा सुना है, फ्रैंकली मैंने तो देखा नहीं, बच्चों से ही दूसरों से सुना कि एक शक्तिमान करके कोई प्रोग्राम आया करता था या आता है, और उसको देख के बच्चे बिल्डिंग से कूद जाते थे या कुछ समथिंग इस तरह का हाइट से कूद गए, या दूसरे सुपर हीरोज़ की तरह से अननेसेसरी फाइटिंग कर रहे हैं। मतलब सुपर हीरोज़ तो उन प्रोग्राम्स में जो हम टेलीविज़न में देखते हैं जेन्युइन फाइट करते हैं जब रिक्वायर्ड होती है, लेकिन अब हमको भी हमारे अंदर वो सुपर हीरो घुस गया टीवी देख देख के, तो हम सोचते हैं हम भी फाइट करें ज़बरदस्ती। तो वी लर्न वायलेंस, है ना। और जैसा मैंने पहले भी कहा, मटीरियल अबव आवर एज, मैं ये रेफर करना चाहता हूँ बेसिकली कि यंग एज में हम वो, होता ना बॉबी और इस तरह की, मतलब बॉबी तो खैर बहुत पुराने ज़माने की पिक्चर है, ज़रा हीरो हीरोइंस को देख के ना ज़रा हम भी सोचने लगते हैं कि हाँ भाई मैं भी एक हीरो हूँ और मेरी एक हीरोइन होनी चाहिए, और may be a female student में स्टार्ट थिंकिंग कि अब मेरा भी एक हीरो होना चाहिए। बहुत यंग एज में ही भगवान ने सबके लिए सब चीज़ें बनाई है एट अ राइट एज। अब अगर हम बारह पंद्रह साल की उम्र में ही बहुत उस तरह से रोमांटिक होने लग जाएं और वो सब चीज़ें सोचने लगें, क्योंकि टीवी देख देख के दिमाग बिगड़ता है ना हमारा, और उसमें हम कई बार अपने पेरेंट्स से भी सब्जेक्ट पे गाइडेंस नहीं लेते, है ना, आपस में दोस्तों से ही बातें करते हैं, वो तो फिर वो एक अंधा दूसरे अंधे को क्या रास्ता दिखाएगा। तो इस इसमें बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है कई बार। तो ये मैं इसीलिए आपको बोलना चाहता हूँ, मतलब कुल मिला के मैं यही आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, ये टेलीविज़न कोई बहुत ज़्यादा देखना, और स्पेशली अगर मैं बारह तेरह पंद्रह साल तक के बच्चों की बात करूँ तो they should watch television only with their parents, ताकि वो जज कर सकें। अगर कोई चीज़ उनके मुताबिक टीवी में नहीं आ रही तो वो उसको बंद कर सकें, चैनल चेंज कर सकें। अगर आप अपने आप ही बैठ के घंटों घंटों देख रहे हैं then it is really difficult to जज कि क्या देखना चाहिए और क्या नहीं देखना चाहिए, है ना। तो छोटे बच्चों से तो एक तो मेरी यही रिक्वेस्ट है कि टेलीविज़न कम देखें और पेरेंट्स की गाइडेंस में देखें।
और जो बड़े बच्चे हैं, खैर अब वो बड़े बच्चे तो बच्चे ही नहीं रहे, बड़े हो गए हैं, तो वो अपने हिसाब से खुद ही जज कर सकते हैं। अगर वो पंद्रह साल से बड़े हैं, अठारह साल से बड़े हैं, फिर तो खैर वो अपने हिसाब से टीवी देखें। लेकिन उनको मैं यही सलाह देना चाहूँगा कि ठीक है आप बड़े हो चुके हैं, टेलीविज़न में क्या देखना चाहिए क्या नहीं आप खुद जज कर सकते हैं, लेकिन फिर भी ये करियर बनाने का टाइम होता है। एक बार आप अपना करियर एस्टेब्लिश कर लें, जिसमें यूजली तीन से पाँच साल लगते हैं, mean somewhere around twenty two twenty three एक बार आप अपना करियर सेट कर लें, कोई बिजनेस अगर आप एस्टेब्लिश करना चाहते हैं, कोई कोर्स डिग्री लेना चाहते हैं, किसी मुकाम पे हासिल करना चाहते हैं, एक थोड़ा सा अचीव कर लें, उसके बाद आप ज़्यादा टेलीविज़न या सिनेमा भी देख पाएंगे और आराम से रिलैक्स वे में देख पाएंगे। और आप लाइफ लॉन्ग आपकी रिस्पेक्ट होगी सोसाइटी में, आप एक बड़े व्यक्ति माने जाएंगे और आपके साथ जो कल को फैमिली जुड़ी है वो भी आपके लिए जो है आप उसको अपनी एक ऑनर्ड फैमिली बना पाएंगे, रिस्पेक्टेबल फैमिली बना पाएंगे। और कल को जो आपकी फ्यूचर जनरेशन होगी, जो आपके बच्चे होंगे, आज आप बच्चे हो कल आपके बच्चे होंगे, वो भी सोचेंगे कि हाँ हमारे पेरेंट्स जो हैं, चाहे आप as a father as a mother whatever, कि हाँ इन्होंने अपनी लाइफ में कुछ अचीव किया है, आप एक रोल मॉडल बन पाएंगे, आप एग्जाम्पल दे पाएंगे कि हाँ हमने कुछ अपनी लाइफ में अचीव किया। टीवी देख के टाइम बर्बाद करोगे तो सिर्फ जो बीमारियाँ मैंने शुरू की पाँच छः स्लाइड्स में बताई, बस वही हासिल होगा और कुछ नहीं होने वाला है ना। तो in short all I can say that watching TV is bad, है ना। सिर्फ limited television is good and that too specially for children under the guidance of their parents, right. I hope कि आप मेरी बातें माइंड नहीं करेंगे और मेरी इंटेंशन सिर्फ आपको हेल्प करने की है, इसीलिए good habits की जो वीडियो सीरीज़ है मैं बनाता हूँ, टाइम निकाल के थोड़ा कंटेंट आपके लिए डेवलप कर रहा हूँ। और भी बहुत सारे विषय हैं जो हमारी वेबसाइट जो है hamari betiyan डॉट ओ आर जी पर अपलोडेड हैं, वहाँ पर भी आप इसको देख सकते हैं। और माई सेल्फ Neeraj Gupta, और ये पीपीटी बनाने में मुझे हेल्प की पायल गुप्ता ने। Thank you so much.